आदाब दोस्तों, मैं हूं Shahzad Alam Barni, आप देख रहे हैं The Barni Show। आज हम अपने शो में जो मुद्दा लेकर के आए वो मुद्दा है, क्या दिल्ली के अंदर पांच मस्जिदें तोड़ी जाएंगी, वो भी सरकारी आदेश के बाद। दरअसल आपको मालूम है कि दिल्ली के अंदर सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट स्टार्ट हो चुका है। सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट यानी कि नए संसद भवन की तैयारियां काफ़ी दिनों से चल रही हैं। पिछले दिनों मोदी सरकार काफ़ी इस पर घेरी भी गई थी विपक्ष के द्वारा कि पेंडेमिक के इस दौर में बीस हज़ार करोड़ रुपए की लागत लगा करके इतना बड़ा प्रोजेक्ट बनाने की क्या ज़रूरत है। जो सेंट्रल दिल्ली का यानी कि जो संसद भवन और राष्ट्रपति भवन, उपराष्ट्रपति भवन के आसपास का एरिया है, उसको पूरे तरीके से तोड़ करके नए बनाए जाने का ये प्रोजेक्ट है। लेकिन इस एरिया के बीच में पांच मस्जिद आती हैं, उन मस्जिद का क्या होगा, क्या सरकार उनको भी तोड़ेगी? पिछले दिनों बीस तीन दो हज़ार इक्कीस यानी कि बीस मार्च 2021 को जो नोटिफिकेशन आया था उसमें पांच मस्जिदों का जिक्र किया गया था कि ये पांच मस्जिद हैं। अब इसी को लेकर के जमीयत उलमाए हिंद के सदर मौलाना महमूद मदनी ने एक पत्र लिखा है minister of housing and urban affairs जो हैं हरदीप सिंह पुरी, इनको ये पत्र लिखा गया है जिनमें पांचों मस्जिद का जिक्र किया गया है। इन पांच मस्जिद में ज़ाब्तागंज मस्जिद है, उसके अलावा रकाबगंज मस्जिद है, कृषि भवन की मस्जिद है और सुनहरी बाग रोड की मस्जिद है। उसके अलावा एक उपराष्ट्रपति भवन के अंदर एक मस्जिद है। तो ये पांच मस्जिद हैं जिन पर बुलडोज़र चल सकता है। इसी को लेकर के जमीयत उलमाए हिंद के सदर मौलाना महमूद मदनी ने पत्र लिखा है कि इन मसाजिद की हिफाजत की गारंटी दी जाए और इन मस्जिदों को कुछ नहीं किया जाएगा। ये ऐतिहासिक मस्जिद हैं, अगर इनको तोड़ा जाएगा तो इससे भारत की छवि भी ख़राब होगी। प्लस साथ में जमीयत उलमाए हिंद ने यह भी कहा है कि इन मसाजिद के बदला का कोई मतलब नहीं बनता है, यानी कि किसी तरह का कोई अल्टरनेटिव नहीं चाहिए, ये मस्जिद ज्यों की त्यों वहीं पर प्रोटेक्टेड रहनी चाहिए। हालांकि इससे पहले तीन जून को आम आदमी पार्टी के एमएलए जो ओखला से एमएलए हैं अमानतुल्लाह खान ने भी बाकायदा ट्वीट किया था जिनमें तीन मस्जिद का जिक्र किया गया था, ज़ेबता, रकाबगंज और जो उपराष्ट्रपति भवन की जो मंदिर मस्जिद है उसका जिक्र किया गया था कि इन तीनों मसाजिद को लेकर के ख़तरा है, इसको लेकर के वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से बात करेंगे और किसी भी तरह का कोई नुकसान बर्दाश्त नहीं किया जाएगा मसाजिद को लेकर के। अब ऐसे में सवाल ये उठता है कि सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के दौरान क्या इन मसाजिद को ज्यों के तो सरकार रखेगी या फिर इनका रिनोवेशन करेगी या फिर इनको कहीं पर शिफ्ट करेगी, ये अभी तक तय नहीं हुआ है। लेकिन देखना ये होगा कि क्या जमीयत उलमाए हिंद के इस लेटर का कोई असर होगा, सरकार किसी तरह की कोई प्रतिक्रिया देगी, ये तो आने वाला समय ही बताएगा। लेकिन बहरहाल अभी तक इतना ही कि ये पांच मसाजिद हैं जो इस सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के बीच में आ रही हैं, इनका क्या होगा ये वक्त आने पर ही पता चलेगा। आपको क्या लगता है सरकार किस तरह का फैसला ले सकती है? अपनी राय ज़रूर बताएं। वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स है, उस कमेंट बॉक्स में जाएं, जाकर के अपनी राय हमें ज़रूर बताएं। आज के इस एपिसोड में इतना ही। हमारी आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और आप हमें सोशल मीडिया पर यानी इंस्टा, Twitter और Facebook पर फॉलो करने के लिए वीडियो के नीचे जो लिंक्स दिए हुए हैं उन लिंक्स पर जाकर आप हमें सोशल मीडिया पर फॉलो कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।